Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, physical education previous year में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर छिहत्तर है। एंड दोस्तों, hockey से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चन को इस वीडियो में दिया जा रहा है। एंड दोस्तों, यदि आप इन सभी एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं, उन सभी वीडियोस को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर MCQ सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है, hockey के खेल में अंतिम रेखा से डी की दूरी कितनी होती है? तो कितनी होती है? सोलह गज होती है। जैसा कि आप सबको पता है कितनी होती है, सोलह गज होती है। जैसा कि दोस्तों, hockey का जो मैदान होता है सौ गुणे साठ गज का होता है। कितना होता है? सौ गुणे साठ गज का होता है, यानी कि मीटर में इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर से पचपन मीटर का होता है। एंड दोस्तों, hockey में खिलाड़ियों की संख्या ग्यारह होती है एक टीम में और पांच अतिरिक्त खिलाड़ी होते हैं। hockey में टाइम की बात करें तो कितने समय का होता है? तो hockey पुराने नियम के अनुसार 2001 जनवरी 2017 के अनुसार 35 मिनट के दो हाफ हुआ करते थे और 5 मिनट का मध्यांतर होता था। बट 1 जनवरी 2019 से नया नियम के अनुसार खेल की अवधि 60 मिनट यानी 15-15 मिनट के चार क्वार्टर्स हो गए हैं। 15-15 मिनट के चार राउंड हो गए हैं। इनमें से दूसरे तथा तीसरे राउंड के मध्य 5 मिनट का मध्यांतर होता है, जबकि पहले व दूसरे, तीसरे और चौथे के मध्य दो-दो मिनट का मध्यांतर होता है। एंड दोस्तों, hockey में गेंद का वजन जो होता है एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम के मध्य होता है। एंड गेंद की परिधि जो होती है नौ इंच यानी बाईस दशमलव चार से बाईस दशमलव तेईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। एंड hockey स्टिक का वजन जो है अधिकतम सात सौ सैंतीस ग्राम यानी छब्बीस औंस हो सकता है, कभी-कभी अट्ठाईस औंस भी देता है। एंड दोस्तों, गोल पोस्ट की लंबाई जो है वह चार गज यानी तीन दशमलव छः छः मीटर होती है।
और ऊंचाई सात गज होता है, सात फीट होता है ऊंचाई। एंड बैक बोर्ड तथा साइड बोर्ड की ऊंचाई 18 इंच होती है। एंड डी जो सर्कल होता है वो 16 गज यानी चौदह दशमलव छः तीन मीटर होता है। और पेनाल्टी स्ट्रोक की दूरी गोल लाइन से सात गज होती है, सात गज यानी छः दशमलव चार जीरो मीटर। एंड hockey खेल में दो अंपायर होते हैं। ये hockey के मेजरमेंट्स के बारे में कुछ बेसिक चीजें मैंने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey खेल का मैदान कितने मीटर लंबा होता है? तो कितने मीटर लंबा होता है मीटर में? इक्यानवे दशमलव चार zero metre. Option number D correct होगा। वही गज में पूछेगा तो सौ गज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey मैच की खेल अवधि क्या है? तो क्या है अवधि? साठ मिनट, पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey के मैदान में गोल पोस्टों के बीच कितनी दूरी होगी, होती है? यानी कि दोस्तों गोल पोस्टों के बीच hockey के गोल की दूरी कितनी होती है, या कहिए इस तरह से भी पूछ सकता है कि hockey की गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है, तो सेम सेम वही तीन दशमलव छः छः मीटर यानी कि चार गज। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey स्टिक का वजन कितना होता है? तो कितना होता है दोस्तों? छब्बीस अंश होता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, बट कभी-कभी अट्ठाईस भी सही मान लेता है, अट्ठाईस अंश भी। इसको आप क्लियर करिए। नेक्स्ट है, hockey टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो hockey टीम में कुल कितने खिलाड़ी होते हैं? सोलह, ग्यारह खेलने वाले और पांच अतिरिक्त खिलाड़ी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट है, hockey खेल के क्षेत्र की लंबाई व चौड़ाई कितनी होती है? तो कितना होता है? इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर गुणे पचपन metre. Option number A correct होगा। लंबाई कितना होता है? इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर एंड चौड़ाई पचपन मीटर। यहीं पे गज में पूछेगा तो कितना हो जाएगा? सौ गुणे साठ गज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey खेल मैदान की लंबाई और चौड़ाई होती है, तो यहाँ पे गज में दिया है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, सौ गुणे साठ गज।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कितने कितने के मध्य hockey की गेंद का भार होता है? तो hockey की गेंद का भार एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ gram, option number D correct होगा। जैसा कि दोस्तों क्रिकेट और hockey दोनों का सेम सेम वजन होता है बॉल का। जैसे कि क्रिकेट का पूछा जाता है तो एक सौ पचपन पॉइंट नाइन से एक सौ तिरसठ ग्राम होता है, बट hockey में एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम होता है। ठीक है, एंड hockey के बॉल का जो व्यास होता है इकहत्तर दशमलव तीन से चौहत्तर दशमलव आठ एम एम होता है एंड परिधि नौ इंच यानी बाईस दशमलव चार से तेईस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। नेक्स्ट है hockey का बॉल, hockey बॉल का वजन और व्यास कितना होना चाहिए? तो कितना होना चाहिए, वजन कितना होता है एक सौ छप्पन से एक सौ तीस ग्राम एंड व्यास कितना होता है इकहत्तर दशमलव तीन से चौहत्तर दशमलव आठ M M. Option number B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey मैदान में तेईस मीटर क्षेत्र कौन सा है? तो तेईस मीटर क्षेत्र कौन सा है? बाईस दशमलव नौ जीरो मीटर गुणे पचपन metre. Option number A correct होगा। नेक्स्ट है, hockey स्टिक में होता है क्या होता है? एक हैंडल होता है और हेड होता है स्टिक में। तो ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, हैंडल एवं हेड। यानी hockey नियमों के अनुसार hockey स्टिक के दो प्रमुख भाग होते हैं, हैंडल एवं हेड। इन दोनों भागों के जोड़ वाला स्थान अर्थात जहां से ये भाग एक दूसरे से मिलते हैं वो स्प्लाइस कहलाता है। नेक्स्ट है, hockey का जादूगर कहा जाता है। hockey का जादूगर किन्हें कहा जाता है दोस्तों? आप सबको पता है, ध्यानचंद जी को। जैसा कि दोस्तों ध्यानचंद अद्भुत निपुणता वाले खिलाड़ी थे। अपने भाई रूप सिंह के साथ इंदौर की कल्याण मल मिल की टीम में से खेला करते थे। ध्यानचंद वर्ष 1936 के बर्लिन ओलंपिक खेलों में भारतीय hockey टीम के कप्तान थे। बर्लिन में भारत ने तीसरी बार hockey का स्वर्ण पदक जीता, तभी से इनको hockey का जादूगर कहा जाने लगा। इनकी आत्मकथा का नाम गोल है। इनकी आत्मकथा का नाम क्या है? गोल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय किंवदंती hockey खिलाड़ी ध्यानचंद का उपनाम क्या था? तो इनका किस उपनाम से प्रसिद्ध है दोस्तों? hockey के जादूगर उपनाम से प्रसिद्ध है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा।
नेक्स्ट है, भारतीय hockey के इतिहास में hockey का जादूगर किसे कहा जाता है? तो ध्यानचंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey के जादूगर मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा है, क्या है? गोल। नेक्स्ट है, भारत में महिला hockey क्लब की स्थापना कब हुई? तो कब हुई? 1974 में। इसको देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि कभी कभी 75 सही मान लेता है, कभी कभी 1974। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेनाल्टी कॉर्नर किस खेल से रिलेटेड है? तो किस खेल से रिलेटेड है? Hockey से। जैसे कि दोस्तों और इसमें शब्दावलियां हैं hockey में, जैसे right back, left back, outside, inside right, centre forward, inside left, outside left, centre half, corner, penalty stroke, penalty corner, flick, reverse, flick, scoop, stick, umpire, tie breaker, sudden death, under cutting, circle, roll on, shooting circle, पूरा in, dribbling, jab and lunge, turf. Next है, पेनाल्टी स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है दोस्तों? Hockey से। यही भी दोस्तों पूछता कि पेनाल्टी किक किससे संबंधित है, तो फुटबॉल से हो जाता, और पेनाल्टी स्ट्रोक दिया है तो hockey होगा, तो इसमें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द hockey खेल से संबंधित है? बुली, गली, flying, fly ball, rolling ball. कौन है? जैसा कि आप सबको पता है, बुली। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों बुली शब्द खेल को खेल को पुनः शुरू करने के लिए प्रयोग किया जाता है hockey में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey में पुश पास दिया जाता है जब सहयोगी खिलाड़ी खड़ा हो थोड़ी दूर पर। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा, यानी कि पुश पास कब दिया जाता है? जब सहयोगी खिलाड़ी थोड़ी दूर पर यानी 10 से 15 मीटर पर खड़ा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey खेल में अंपायर के ग्रीन कार्ड दिखाने का संकेत क्या है? तो ग्रीन कार्ड दिखाने का संकेत क्या है? चेतावनी। ऑप्शन नंबर एक करेक्ट है। जैसे कि दोस्तों hockey खेल में नियम एवं अनुशासन का होना अत्यंत आवश्यक होता है तथा इस खेल में अनुशासन बनाए रखने के लिए हरा, नीला और लाल कार्ड यानी तीन कार्डों का प्रयोग किया जाता है। क्वेश्चन आ सकता है कि hockey में कितने कार्डों का प्रयोग किया जाता है? हरा, नीला, हरा, पीला और लाल, तीन कार्डों का प्रयोग किया जाता है। तीनों का उपयोग क्या है?
तीनों रंग के कार्ड पृथक पृथक संकेत देते हैं। हरा कार्ड खिलाड़ी को कम से कम दो मिनट हेतु निलंबित करने के लिए चेतावनी दिया जाता है। एंड पीला कार्ड खिलाड़ी को कम से कम पाँच मिनट निलंबित करने के लिए चेतावनी होता है। एंड लाल कार्ड मिलने पर खिलाड़ी को पूरे समय के लिए खेल से बाहर कर दिया जाता है। नेक्स्ट है, hockey खेल में हरे कार्ड द्वारा किस प्रकार का संकेत दिया जाता है? तो चेतावनी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक hockey खिलाड़ी जिसे हरा कार्ड दिखाया गया है, वह स्थायी रूप से कितने समय के लिए निलंबित होता है? तो खेल समय के दो मिनट के लिए। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट होगा। वहीं पे पीला होता तो पाँच मिनट के लिए, लाल खेल से सीधे बाहर। नेक्स्ट है, एशियाई खेलों में hockey कब शामिल की गई? तो कब शामिल की गई थी? उन्नीस सौ अंठावन टोक्यो ओलंपिक, टोक्यो जापान एशियाई खेलों में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अब यही भी पूछता है इस hockey को ओलंपिक में कब शामिल किया गया? तो 1908 में लंदन ओलंपिक में शामिल किया गया था। एंड दोस्तों, भारत ने ओलंपिक में सबसे पहले कब प्रतिभाग किया प्रथम बार? तो 1928 के एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में। जैसा कि दोस्तों अभी तक में ओलंपिक में hockey में कुल 12 पदक प्राप्त किए हैं, आठ स्वर्ण, एक रजत और तीन कांस्य। जैसा कि ओलंपिक 2021 टोक्यो जापान में जो हुआ था उसको मिला करके अब तक कुछ कुल 12 पदक जीता है। इस बार hockey में भारत ने कांस्य पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey के खेल में पेनाल्टी स्ट्रोक लेने के लिए निम्नलिखित में से किस एक तरीकों को छोड़कर बाकी तीनों का उपयोग किया जा सकता है? तो दोस्तों पेनाल्टी स्ट्रोक लेते समय किस किस का प्रयोग किया जाता है? पहले तो ये देखिए, पुश, फ्लिक, स्कूप तीनों का प्रयोग कर सकते हैं और किसका उपयोग नहीं कर सकते हैं? हिट, हिट का उपयोग नहीं कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जैसा कि दोस्तों पेनाल्टी स्ट्रोक आक्रमण करने वाले खिलाड़ी द्वारा गोल रेखा के मध्य से लगभग सात गज की दूरी से लिया जाता है। पेनाल्टी स्ट्रोक पुश, फ्लिक अथवा स्कूप किया जा सकता है पेनाल्टी स्ट्रोक के समय, एंड हिट नहीं किया जा सकता। इस स्ट्रोक से केवल गोल रक्षक ही बचाव कर सकता है। गोल का बचाव करते समय गोल रक्षक अपने दस्ताने तथा हेलमेट आदि उतार सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey में पेनाल्टी कॉर्नर के बारे में कौन सा कथन सत्य है? तो दोस्तों इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है कि पेनाल्टी कॉर्नर लेते वक्त विरोधी खिलाड़ी डी के बाहर खड़े हो सकते हैं। ठीक है, यानी कि दोस्तों पेनाल्टी कॉर्नर लगाते समय दूसरा कोई भी खिलाड़ी गेंद से पांच मीटर से कम दूरी पर नहीं होना चाहिए, यानी सभी खिलाड़ी कम से कम पांच मीटर की दूरी पर रहना चाहिए। जबकि विरोधी खिलाड़ी जो है वो डी के जो सर्कल होता है सोलह गज का, उससे बाहर खड़े हो सकते हैं। आक्रमण कर रही टीम के खिलाड़ी शूटिंग वृत्त से बाहर परंतु खेल क्षेत्र के अंदर खड़े होने चाहिए। जब पेनाल्टी कॉर्नर लगाई जा रही हो तो पांच से अधिक रक्षा करने वाले खिलाड़ी गोल रेखा के पीछे नहीं खड़े हो सकते। खड़े होने की स्थिति में उनकी स्टिक तथा पैर गोल रेखा के पीछे रहने चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey में कॉर्नर हिट कहाँ से ली जाती है? तो कॉर्नर हिट कहाँ से ली जाती है? 25 गज रेखा से। 25 गज रेखा यानी जो 23 मीटर रेखा होता है, क्षेत्र होता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। पेनाल्टी कॉर्नर 25 गज रेखा से लिया जाता है, जो कि पेनाल्टी हिट, पेनाल्टी हिट 25 गज रेखा से लिया जाता है and penalty corner penalty spot से। ठीक है, नेक्स्ट है, धनराज पिल्लई किस खेल से रिलेटेड है? तो किससे रिलेटेड है? hockey से। धनराज पिल्लई hockey से रिलेटेड है। hockey, इन्हें hockey में राजीव गांधी रत्न खेल रत्न पुरस्कार सर्वप्रथम उन्नीस सौ निन्यानवे दो हजार में प्रदान किया गया है। जैसा कि दोस्तों कई बार पूछा जाता है कि hockey में प्रथम अर्जुन पुरस्कार सर्वप्रथम किसको दिया गया, तो उन्नीस सौ इकसठ में पृथ्वीपाल सिंह को दिया गया एंड महिलाओं में एन लम्सडेन को दिया गया है। दो हज़ार बीस में अर्जुन पुरस्कार आकाशदीप एंड दीपिका कुमारी को दिया गया है hockey में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey खेल में मैच प्रारंभ होता है, कैसे होता है? दोस्तों इस समय सेंटर पास से होता है, इसमें नहीं दिया है, बैक पास दिया है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी उस समय के अनुसार होगा बैक पास से। अब पूछेगा उसमें अगर सेंटर पास दिया रहेगा तो सेंटर पास सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंगास्वामी कप किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? hockey से। जैसे कि अन्य कप एंड ट्रॉफियां हैं, जैसे कि Alps cup, Asia cup, Dhyanchand trophy, Azlan Shah cup, Maharaja Ranjit Singh Swarna cup, Lal Bahadur Shastri cup, यानी लाल बहादुर शास्त्री कप कहेगा तो hockey में और लाल बहादुर शास्त्री ट्रॉफी बोल देगा तो फुटबॉल में हो जाएगा। And champion trophy, Indira Gandhi gold cup, federation cup, Beighton cup, Aga Khan cup, lady Ratan Tata cup and Scindia gold cup.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधिया गोल्ड कप संबंधित है किससे? hockey से। नेक्स्ट है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी संबंधित है किससे संबंधित है दोस्तों? hockey से। वो भी किससे रिलेटेड है? महिलाओं से, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, लाल बहादुर शास्त्री कप किस खेल से संबंधित है? तो किससे संबंधित है? hockey से, लाल बहादुर शास्त्री कप। यहीं पे दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री ट्रॉफी बोल देगा तो वो फुटबॉल से रिलेटेड हो जाएगा, ठीक है, इसको ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी गोल्ड कप प्रतियोगिता संबंधित है किससे रिलेटेड है? hockey से। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराजा रणजीत सिंह स्वर्ण कप किस खेल से रिलेटेड है? तो hockey से। नेक्स्ट है, hockey के वर्तमान स्वरूप का जन्म कहाँ हुआ था, हुआ है? तो इंग्लैंड से हुआ है, ठीक है, कहाँ से हुआ है? इंग्लैंड से हुआ है। एंड दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय hockey महासंघ की स्थापना कब हुआ था? 1924 को, और भारतीय hockey संघ की स्थापना 1925 को, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन है? जैसा आप सबको पता है hockey है, भारत का और पाकिस्तान दोनों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey खेल में कितने निर्णायक होते हैं? तो इसमें दो निर्णायक होते हैं, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जैसा कि दोस्तों दो अंपायरों की देखरेख में hockey का खेल खेला जाता है। यह अंपायर अथवा निर्णायक उचित तथा अनुचित खेल के लिए उत्तरदायी होते हैं। दो निर्णायकों को निम्न उत्तरदायित्व सौंपने चाहिए, जैसे कि प्रत्येक निर्णायक को सारे खेल के समय अपने क्षेत्र के अर्ध भाग में निर्णय लेने चाहिए, उनको अपना क्षेत्र नहीं बदलना चाहिए। यानी 16 गज की रेखा से हिट अथवा प्रहार, penalty corner, corner, penalty stroke, अपने क्षेत्र की ओर वाले उल्लंघनों, गोल तथा वृत्त के सभी स्वतंत्र प्रहारों के लिए अंपायर उत्तरदायी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने hockey में पिछली बार कब स्वर्ण पदक जीता था? तो कब जीता था? 1980 मास्को ओलंपिक में, 1980 मास्को ओलंपिक में, ठीक है, अंतिम बार स्वर्ण पदक जीता था। एंड दोस्तों अभी तक में ओलंपिक में hockey में कितने पदक प्राप्त हुए हैं? कितने पदक भारत ने प्राप्त किया है ओलंपिक में? 12 पदक, 8 स्वर्ण, 1 रजत, 3 कांस्य पदक। जैसा कि 1928 एम्स्टर्डम में भारत ने सबसे पहले ओलंपिक में hockey में प्रतिभाग किया था और स्वर्ण पदक प्राप्त किया था। तब से लेकर 1980 तक उन्होंने स्वर्ण पदक प्राप्त किया। उसमें से 1960 में रजत पदक प्राप्त किया है और 1968 और 72 में कांस्य पदक और 2022, 2021 का जो ओलंपिक हुआ था 2020 में होना था, बट कोविड नाइन्टीन के कारण 2021 में संपन्न हुआ टोक्यो जापान में, उसमें भारत ने hockey में कांस्य पदक जीता है। यानी कुल अड़सठ, उन्नीस सौ साठ में रजत पदक, उन्नीस सौ अड़सठ, बहत्तर और 2020 यानी इक्कीस में कांस्य पदक, यानी कुल आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य, कुल बारह पदक अभी तक hockey में भारत ने ओलंपिक में जीता है। इसको ध्यान में रखिएगा। एंड दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत को एशियाई खेलों में पहली बार hockey में स्वर्ण पदक कब प्राप्त हुआ था? तो कब प्राप्त हुआ था? उन्नीस सौ में। उन्नीस सौ के बैंकॉक थाईलैंड में संपन्न हुए एशियाई खेलों में मिला था स्वर्ण पदक। भारत ने पाकिस्तान को जीरो एक जीरो से पराजित करके प्रतियोगिता का खिताब जीता था। और जैसा कि भारत एशियाई खेलों में शामिल कब हुआ था hockey में भारत, तो उन्नीस सौ अंठावन की एशियाई खेलों में। नेक्स्ट है, hockey में गेंद एक गोल रक्षक के पैडों में फंस जाती है तो उसके बाद खेल पुनः आरंभ कैसे किया जाता है? तो किसके द्वारा किया जाता है ऐसे में? बुली द्वारा। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, बुली किस खेल से रिलेटेड है? तो hockey से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यानचंद स्टेडियम स्थित है, तो ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ पे है? लखनऊ में है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। जैसा कि दोस्तों मेजर ध्यानचंद स्टेडियम लखनऊ में स्थित है। hockey के जादूगर मेजर ध्यानचंद की स्मृति में लगभग स्मृति में लखनऊ स्टेडियम का नाम ध्यानचंद स्टेडियम रखा गया है। ध्यानचंद के जन्म दिवस उन्नीस उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, किस दिन को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को। इसी दिन सभी पुरस्कार दिए जाते हैं, अर्जुन पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, ध्यानचंद पुरस्कार एंड द्रोणाचार्य पुरस्कार। नेक्स्ट है, टू हेल विद hockey इनमें से किसकी आत्मकथा है? टू हेल विद hockey इनमें से किसकी आत्मकथा है? किसने लिखा है? असलम शेर खान ने लिखा है इस आत्मकथा को। असलम शेर खान की आत्मकथा है to hell with hockey. Option number A correct होगा। नेक्स्ट है, प्रथम भारतीय जिन्हें अंतरराष्ट्रीय hockey अंपायर होने का गौरव प्राप्त है, तो कौन है? पंकज गुप्ता। प्रथम भारतीय हैं जिन्हें अंतरराष्ट्रीय hockey अंपायर होने का गौरव प्राप्त है, पंकज गुप्ता को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है।
नेक्स्ट है, hockey वर्ल्ड कप आरंभ करने वाला देश है तो कौन है? पाकिस्तान। जैसा कि दोस्तों पाकिस्तान के एयर मार्शल नूर खान द्वारा hockey विश्व कप का प्रस्ताव अंतर्राष्ट्रीय hockey महासंघ एफआईएच के समक्ष रखा गया था, जिसे 26 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर में स्वीकृति मिल गई थी। यह अंतर्राष्ट्रीय hockey महासंघ द्वारा 12 अप्रैल 1970 के ब्रुसेल्स में अपनाया गया था और 1971 में प्रथम hockey विश्व कप संपन्न हुआ था। नेक्स्ट है, उस शहर का नाम बताइए जहां वर्ष 2018 में पुरुषों का विश्व कप hockey चैंपियनशिप खेल का आयोजन हुआ था। तो कहाँ हुआ था? भुवनेश्वर में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। जितने भी क्वेश्चंस hockey से रिलेटेड पूछे गए थे प्रीवियस ईयर में, वो सभी क्वेश्चंस इस वीडियो में दिया गया है और सभी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे आपके लिए मैं डेली बेसिस से वीडियो बना सकूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए।